नागदा में हुई घटना के बाद बाल आयोग ने याता याता SP, RTO और चिला शिक्षादिकारियों को निर्देश दिये हैं उन्होंने कहा कि स्कूल बस और स्कूल वैन की सप्ताह में दो बार जाच होनी चाहिए और ओवरलोडिंग और स्पीड की भी जाच करनी चाहिए पहले भी दिशा निर्देश जारी किये गए थे लेकिन जमीन पर दिशा निर्देशों का पालन नहीं हो रहा था अब नए सिरे से आदिश जारी किये गए हैं गुनहें इसको लेकर हमने समस्त जिला जो हमारे पुलिस अदिक्षा के ट्रेफिक उनको याकायात के जो हमारे जिले के अदिकारी हैं परीवन अदिकारी उनको एवं जिला सिक्षा अदिकारियों को हमने ये एसो पी ये जिसा निर्देश जारी किये हैं जिनका पालन कडा को हैं इस सभी आधिकार similarों को बोध ज़रूरी है यह हम सुष में एक जिम्मदारी भी टहके इसमें सभी s-co Alternatively में गभाद पर जिम्मदारी है इसपर ट्रहफिक विभाद पर जिम्मदारी है और साथ में ही ज़ु हमारे सिक्षर हाज bother उसपर भी जिम्मदारी करना है यह हमने इस S.O.P. के माध्य हमसाने दिसान रदेश दिए. पियुन आपिछ दिए दिए इए युज इन स्किल डिऴल्पमेंट विटन युजिए प्रेमियर शिल्बेस्ट इश्टि दिए रबिन्दर् नाठ तको रिए इन विए जिए आप देख रहे हैं दखल न्यूल